आज हम जानेंगे कि pan Card Ko Verify Kaise किया जाता है। इस वीडियो में हम Pan Card Ko Verify कैसे करें इसके बारे में जानेंगे।
तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली ऐसी और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।
तो सबसे पहले आपको अपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम को ओपन कर लेने के बाद में सर्च बार में टाइप करना है ई फाइलिंग इनकम टैक्स। ये टाइप करते ही आपके सामने सबसे पहली वेबसाइट जो भी आएगी आपको उसे ओपन कर लेना है। उसके बाद हमें उसे नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हम देखेंगे कि नीचे एक वेरीफाइड योर पैन का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ हम देखेंगे कि ये हमसे हमारा Pan Card का नंबर पूछ रहा है, तो यहाँ हमें अपने Pan Card का नंबर है जो वो डाल देना है और यहाँ हमें अपना फुल नेम एंटर कर देना है। फुल नेम एंटर करने के बाद नीचे हमें डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन दिखाई देगा। डेट ऑफ बर्थ के ऑप्शन पे क्लिक करके हमें अपनी फुल डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल देनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद साइड में हमें मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर हमें अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद हमें यहाँ नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके इस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा, जिसे आपको एंटर करके वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही यह आपको बता देगा कि आपका Pan Card एक्टिव हो चुका है और जो आपने डिटेल दी है वो बिल्कुल सही है। तो दोस्तों, ऐसे ही हम अपने Pan Card की डिटेल को वेरीफाइड कर सकते हैं।